नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नए साल में Jharkhand के युवाओं को एक लाख से अधिक मिलेगी नौकरी। Jharkhand के युवाओं को नौ वर्ष 2023 से नौकरियों की उम्मीद है। रोजगार की आस में बैठे युवाओं के लिए यह वर्ष नियुक्तियों का वर्ष हो सकता है। बता दें, एक लाख से अधिक पदों पर इस वर्ष नियुक्तियां हो सकती है। फिलहाल हाई कोर्ट के आदेश के बाद नियुक्ति प्रक्रिया स्थगित है। सरकार जल्द ही नई नीति के साथ नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की बात कह रही है। कई लंबित प्रतियोगिता परीक्षाओं को नए सिरे से सरकार लेने पर विचार कर रही है। जेएसएससी परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा रद्द किए जाने के बाद इसके तहत चल रही सभी नियुक्ति प्रक्रिया फिलहाल स्थगित कर दी गई है। हालांकि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने युवाओं को आश्वासन दिया है कि सरकार उनके हित में फैसला लेगी। जिन नियुक्ति प्रक्रिया को फिलहाल स्थगित किया गया है उन पर भी जल्द निर्णय लिया जाएगा। ऐसे में वर्ष 2023 की प्रथम तिमाही राज्य के युवाओं के लिए काफ़ी अहम है। इनमें स्थगित नियुक्ति प्रक्रिया फिर से शुरू हो सकती है। राज्य में आगे की नियुक्ति प्रक्रिया कैसे पूरी हो, इसको लेकर भी सरकार का नीति जनवरी 2023 में स्पष्ट हो जाने की संभावना है। जनवरी अंत तक नियुक्ति को लेकर स्पष्ट हो जाएगी स्थिति। जगरनाथ महतो। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि सरकार युवाओं के हित में फैसला लेगी। नियुक्ति को लेकर वर्तमान में जो स्थिति बनी है उस पर सरकार जल्द निर्णय लेगी। जनवरी 2023 में स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। राज्य के युवाओं के हित को सुरक्षित रखते ही नियुक्ति की जाएगी। हाई कोर्ट द्वारा नियुक्ति रद्द किए जाने के बाद जो स्थिति बनी है उसके बाद नियुक्ति प्रक्रिया कैसे पूरी की जाए, इस पर प्रारंभिक चर्चा भी हुई है। इस माह स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। बता दें, सरकार द्वारा प्रस्तावित नियुक्तियों में शिक्षक की सबसे अधिक नियुक्ति होनी है, जिसमें पचास हजार पद पिछले वर्ष राज्य सरकार द्वारा सृजित किए गए थे। प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में पाँच वर्ष से नियुक्ति नहीं हुई है। पचास हजार पद पर भी दो चरण में नियुक्ति की घोषणा की गई है। नए साल पर राज्यपाल रमेश बैस और सीएम Hemant ने दी शुभकामनाएं। नए साल के मौके पर Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस और सीएम हेमंत सोरेन ने लोगों को शुभकामनाएं दी है। उन्होंने नए साल के मौके पर जहां लोगों की सुख समृद्धि और स्वस्थ रहने की कामना की है। बता दें, नए साल पर Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने लोगों को साल की शुभकामनाएं दी। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा, समस्त प्रदेशवासियों को नौ वर्ष 2023 की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। नौ बरस आप सबके जीवन में खुशियों का संचार करे, सुख समृद्धि प्रदान करे और आप स्वस्थ रहे, यही कामना है। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी नए साल पर संदेश देते हुए लिखा है, जोहार, नया साल आप सभी के जीवन में खुशियां लाए, आप स्वस्थ, सुखी और समृद्ध रहे। यह साल हम सभी को राज्य के अमर वीर शहीदों के सोना Jharkhand के सपने को साकार करने की शक्ति दे। सभी को नौ वर्ष की अनेकों अनेक शुभकामनाएं और जोहार। वहीं Jharkhand बीजेपी की विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने भी Jharkhand के लोगों को नए साल की शुभकामनाएं दी है।
खरसावां गोलीकांड, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने शहीदों को दी श्रद्धांजलि। सरायकेला खरसावां जिले के खरसावां गोलीकांड के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा रविवार को सुबह खरसावां पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि शहीदों की वेदी पर यह संकल्प लेने की जरूरत है कि आदिवासी समाज किसी भी क्षेत्र में पीछे ना छूटे। दरअसल आज से करीब पचहत्तर वर्ष पूर्व 1 जनवरी 1948 को हुई इस घटना में बड़ी संख्या में लोग शहीद हो गए थे। खरसावां गोलीकांड के शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के बाद मुंडा ने पत्रकारों से बातचीत में कहा है कि प्रतिवर्ष शहीद दिवस के उपलक्ष्य पर लोग शहीदों को श्रद्धांजलि देने यहाँ पहुँचते हैं। बलिदान की याद करके ही दुख तो होता है, लेकिन आज भी उन शहीदों को श्रद्धांजलि देने जो जनसैलाब उमड़ता है उसे देखकर तसल्ली होती है। देश में बढ़ी कोरोना की रफ्तार। भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के दो सौ पैंसठ नए मामले सामने आए हैं, जिससे कुल संख्या बढ़कर 4.46 करोड़ हो गई है। वहीं सक्रिय मामलों में 2706 की गिरावट देखी गई। मंत्रालय द्वारा सुबह आठ बजे अपडेट किया गए आंकड़ों के अनुसार अब तक मरने वालों की संख्या तीन मौत के साथ पाँच लाख तीस हज़ार सात सौ पाँच हो गई है। वहीं केरल में दो और एक कर्नाटक में मौत की सूचना है। मंत्रालय ने कहा है कि कोरोना का डेली पॉजिटिविटी रेट 0.17 प्रतिशत दर्ज किया गया, जबकि वीकली पॉजिटिविटी रेट 0.15 प्रतिशत आंका गया है। मंत्रालय ने कहा है कि पिछले 24 घंटे में कोविड का पता लगाने के लिए एक लाख संतावन हज़ार छः सौ इकहत्तर टेस्ट किए गए हैं। कोडरमा और चतरा में खुलेगा रीजनल ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर। Jharkhand के दो जिलों कोडरमा व चतरा में परिवहन विभाग क्षेत्रीय ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर खोलेगा। इसको लेकर तैयारी चल रही है। योजना के क्रियान्वयन को लेकर पीपीआर तैयार किया गया है। तैयार पीपीआर को देखने के बाद इसे स्वीकृति करते हुए डीपीआर तैयार करने के लिए स्वीकृति दी गई। जल्द ही डीपीआर तैयार होने के बाद चिन्हित जगहों पर ट्रेनिंग सेंटर खोले जाने की कवायद शुरू होगी। बता दें, कोडरमा डीसी आदित्य रंजन ने बताया है कि क्षेत्रीय ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर खोलने के लिए जमीन चिन्हित की गई। दो जगहों में किसी एक जमीन पर केंद्र का निर्माण होगा। नए साल में हुड़दंग करने वालों पर नजर, हो सकती है जेल। पिकनिक स्पॉट पर हुड़दंग मचाने वालों से पुलिस सख्ती से निपटेगी। खासकर शराब के नशे में छेड़खानी करने वालों व मंचलों पर पुलिस की विशेष नजर रहेगी। बता दें, पर्यटकों की सुरक्षा के लिए विभिन्न पिकनिक स्पॉट पर बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। सादे लिबाज में भी पुरुष के व महिला जवान मंचलों पर निगाहें रखेंगे। हुड़दंग करते पकड़े जाने पर न केवल कानूनी कार्रवाई होगी, बल्कि हुड़दंगियों को जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है।
Ranchi के हुंडरू फॉल में बिना अनुमति चलाए जा रहे नाव। पचास रुपए की खातिर हुंडरू फॉल के डेंजर जोन में बिना प्रशासनिक इजाजत के कुछ लोग नाव चला रहे हैं। फॉल के सबसे अधिक खतरनाक जोन भंडार दाह में बिना लाइफ जैकेट के क्षमता से अधिक पर्यटकों को नौका विहार कराया जा रहा है। बता दें, कई नाव टायर और ट्यूब से बनाए गए हैं। इसी तरह एक लकड़ी का नाव भी फॉल में चलाया जा रहा है। हाल ही में एक बोट भी यहां उतार दिया गया। सुबह से शाम तक बगैर लाइफ जैकेट के ही पर्यटकों को घुमाया जा रहा है। स्थानीय लोगों के अनुसार यहां कुल तीन बोटों का संचालन हो रहा है। नाव चलाने वाले प्रशिक्षित नहीं हैं। इस तरह यहां खतरनाक जोन में भी पर्यटकों की जान से खिलवाड़ किया जा रहा है। Ranchi नगर निगम ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया। प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभुकों से अवैध वसूली पर रोक लगाने के लिए Ranchi नगर निगम ने आदेश जारी किया है। जारी आदेश में शहर के लोगों से अपील की गई है कि अगर उनसे कोई भी व्यक्ति आवास निर्माण के मद में राशि की मांग करता है तो वो संबंध में निगम के हेल्पलाइन नंबर जीरो छः पाँच एक दो दो जीरो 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 एक एक या नौ चार तीन एक एक जीरो चार चार दो नौ पर अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। वैसे लोगों पर कार्रवाई की जाएगी। ज्ञात हो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत Ranchi नगर निगम शहर के वैसे लोगों को दो पॉइंट दो पाँच लाख रुपए सहयोग राशि देता है, जिनके पास खुद की जमीन तो है लेकिन वे आवास का निर्माण करने में सक्षम नहीं हैं। Ranchi में न्यू ईयर सेलिब्रेशन में अक्षरा सिंह ने लगाए ठुमके। कांके रिसोर्ट में भोजपुरी अभिनेत्री अक्षरा सिंह जैसे ही स्टेज पर पहुंची, लोगों ने जोरदार स्वागत किया। बता दें, अक्षरा ने भोजपुरी गीतों के साथ साथ डांस से भी सबको ठुमकाया। वहीं अल्ताफ राजा ने भी तुम तो ठहरे परदेसी गानों के साथ मनोरंजन कराया। वहीं गायक धनंजय शर्मा ने भी मनोरंजन के साथ साथ दर्द भरे गाने भी लोगों को सुनाए। बता दें, यहाँ नए साल का स्वागत लोगों ने खास तरीके से किया है। मुंबई के डीजे राहुल और मुंबई से ही सेलिब्रिटी बारटेंडर थे। इन्होंने काफ़ी खास तरीके से कॉकलेट और मॉकलेट को सर्व किया। वहीं सांबा डांस ग्रुप ने काफ़ी मनोरंजन कराया है। गिरिडीह में चोरी के आरोप में युवक की पीट पीट कर हत्या। गिरिडीह के मुफस्सिल थाना इलाके में एक व्यक्ति की पीट पीट कर हत्या का मामला सामने आया है। दरअसल शादी गंवारो गांव में एक व्यक्ति की पीट पीट कर हत्या कर दी गई है। बताया जा रहा है कि यह हत्या गांव वालों ने युवक पर चोरी करने के आरोप में की है। मृतक की शिनाख्त सिमरिया गांव निवासी विनोद चौधरी के रूप में की गई। घटना की सूचना मिलने पर एसडीपीओ अनिल कुमार सिंह, मुफस्सिल थाना प्रभारी विनय कुमार मौके पर पहुंचे और जांच पड़ताल में जुट गए हैं। बताया गया है कि बीते रात को विनोद चौधरी देर रात गांव के ही एक घर में बंधे मवेशियों को खोल रहा था।
आदमखोर तेंदुए की दहशत में सौ गांव। Jharkhand के वन विभाग ने एक आदमखोर तेंदुए को पकड़ने के लिए 50 ट्रैप कैमरे, एक ड्रोन और बड़ी संख्या में कर्मचारियों को तैनात किया है। इस तेंदुए ने पलामू प्रमंडल में 10 दिसंबर से अब तक चार बच्चों की जान ले ली है। एक अधिकारी ने बताया है कि विभाग ने तेंदुए को बेहोश कर पकड़ने के लिए हैदराबाद के रहने वाले मशहूर शिकारी नवाब खान को मदद के लिए बुलाया है। आशंका जताई जा रही है कि गढ़वा जिले के तीन और लातेहार जिले के एक सहित सभी चार बच्चों की इसी तेंदुए ने जान ली है। मारे गए बच्चों की उम्र छः से लेकर बारह साल के बीच में थी। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.